आप सभी को झारखंड नोटबुक चैनल में हार्दिक स्वागत है। जैसे कि आप सभी को पता है कि झारखंड नोटबुक एक नया माइलस्टोन 100 सब्सक्राइबर का जो टारगेट था वो आप लोगों के कारण कंप्लीट हो चुका। तो वीडियो को इतना प्यार देने के लिए फिर से थैंक यू. और इसी खुशी में झारखंड नोटबुक जो है आप लोगों के सामने एक नए रूप में तैयार है, नए अपडेट के साथ तैयार है। आप पहले के वीडियो देखे होंगे और अभी के वीडियो अब देखेंगे आप तो उसमें बहुत सारे अंतर आपको नजर आएंगे। तो ये सारे जो चेंज किया जा रहा था कि आपको बेहतर से बेहतर क्वालिटी कंटेंट आपको प्रोवाइड किया जाए, इस दिशा में एक प्रयास है। तो ये प्रयास कैसा लगा आप इसको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएंगे। साथ ही इसमें जो भी चेंजेस आपको और भी करना है तो आप इसे और भी चेंज कर सकते हैं और भी मॉडिफाइड फॉर्म में इसको ला सकते हैं। इस चैनल का मुख्य उद्देश्य है कि झारखंड के हर क्षेत्र तक शिक्षा का पहुंच होना। इसी चैनल के उद्देश्य के साथ ये चैनल को क्रिएट किया गया और बहुत ही जल्द जो है ये चैनल झारखंड के हर क्षेत्र में फैल जाएगा और सिर्फ और सिर्फ ये आप लोगों के कारण पॉसिबल हो सकता है। तो चलिए आज हम लोग बात करते हैं, आज के सेशन में हम लोग बात करेंगे जेएसएससी की ओर से जो चार नए अपडेट आए हैं उन चार नए अपडेट को हम लोग देखेंगे। अगर आप जेएसएससी के एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं तो आपको ये अपडेट के बारे में जानकारी होना जरूरी है। साथ ही अगर आप जेपीएससी, जेएसएससी और जेटेट एग्जाम्स का प्रिपरेशन कर रहे हैं तो this channel is for you और make sure to subscribe the channel. Let's start this session. सबसे पहले हम लोग बात करते हैं सीजीएल का। झारखंड सीजीएल का नया अपडेट सामने आया है, जिसमें ये जो अपडेट है कि पहले जो फोटो अपलोड का, फोटो और सिग्नेचर अपलोड करने का डेट दिया गया था, लास्ट डेट, वो कब तक था? 2 दिसंबर 2022 तक था। बट फिर से जो है आप लोगों को एक मौका जेएसएससी की तरफ से दिया गया, जिसमें फोटो और हस्ताक्षर, फोटो एंड सिग्नेचर अपलोड करने का डेट जो है 16 दिसंबर तक विस्तार किया गया। तो आपके पास अभी कितना लास्ट डेट है? 16 दिसंबर तक आप अपना फोटो और सिग्नेचर अपलोड कर सकते हैं। अगर आप पहले आपको ये इन्फॉर्मेशन नहीं था, जानकारी नहीं था, अपलोड अगर आप नहीं किए हैं तो अब आप ये लास्ट मौका है, इसको आप अपलोड कर ले, क्योंकि इसके बाद हमको नहीं लगता फिर से जो है डेट में विस्तार किया जाएगा। अब चलिए चलते हैं नेक्स्ट इन्फॉर्मेशन की ओर। नेक्स्ट है हम लोगों का कि जो TGT का एग्जाम हुआ था, टीचर्स का, TGT का 2016 का, वो एग्जाम में जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का प्रोसेस स्टार्ट हुआ था, उस प्रोसेस को जो है अपरिहार्य कारण से जो प्रारंभिक जांच कार्यक्रम डॉक्यूमेंट्स वगैरह का, प्रमाण पत्र का, उसे अगले आदेश तक क्या किया गया, स्थगित कर दिया गया बाय द जेएसएससी। तो ये भी एक मोस्ट इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन है और इससे रिलेटेड जो वीडियो है इसको एनालिसिस, इसका एक एनालिसिस वीडियो जो है बहुत जल्द जो है पब्लिश किया जाएगा चैनल में। तो चैनल में बने रहिए कि आखिर ऐसा क्यों हो रहा, फिर से क्यों इसको स्थगित कर दिया गया जब डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का प्रोसेस स्टार्ट हो गया था। तो चलिए नेक्स्ट नोटिफिकेशन की ओर बढ़ते हैं हम लोग। नेक्स्ट नोटिफिकेशन जो है, जो झारखंड औद्योगिक प्रशिक्षण पदाधिकारी का जो एप्लीकेशन फॉर्म, जिसे एक बार विस्तार किया गया था, पहली बार जो डेट आया था इसको अप्लाई करने का, उस डेट को आप देखेंगे तो 17 नवंबर की मध्य रात्रि तक आवेदन प्राप्त किए जा रहे थे, जिसे विस्तार करके 2 दिसंबर 2022 तक किया गया था। बट फिर से इसका डेट में विस्तार किया जा रहा है। इसके पीछे के एक रीज़न ये हो सकता है कि लड़के जो है, जो एप्लीकेशन एप्लीकेशन फॉर्म है वो कम आ रहे होंगे, क्योंकि इसका जो क्वालिफिकेशन वगैरह रखा गया है रखा गया है उसमें आप देख रहे होंगे कि बहुत सारे जो बीटेक एंड डिप्लोमा वाले हैं <clears throat> वो उसमें एलिजिबल ही नहीं है। सॉरी फॉर दैट, उसमें एलिजिबल ही नहीं हो पा रहे हैं क्योंकि जो सीटीआई का क्वालिफिकेशन रखा गया है, जिसके कारण जो हो सकता है maybe that is the total hundred percent not sure, but ये मे हो मे भी हो सकता है कि जिसके कारण बार बार एप्लीकेशन फॉर्म का डेट को विस्तार किया जा रहा है ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग अप्लाई करें। तो सूचना अंतिम तिथि कब रखा गया इसका? 19 दिसंबर 2022 तक रजिस्ट्रेशन करने का अंतिम तिथि रखा गया है। एग्जाम फी भरने का 21 दिसंबर है और फोटो एंड सिग्नेचर और प्रिंट आउट लेने का लास्ट डेट 23 दिसंबर 2022 रखा गया है। और फिर 24 से 27 तक अगर इसमें अगर आपका कोई गलती हो गया तो उसे आप फिर से सुधार भी कर सकते हैं। तो इतने सारी चीज़ें इस वैकेंसीज के साथ हो रही है, इसमें बार बार डेट एक्सटेंड हो रही है, फिर उसको इतना सारा टाइम दिया जा रहा है ड्यू टू सम रीज़न, इसके पीछे कुछ ना कुछ कारण होगा जिसके बिना इतना सारे जो सहूलियत नहीं दिया जाता है। तो अगर आप पहले अप्लाई नहीं किए, छूट गया है, अप्लाई करना चाहते हैं, सारा चीज़ों को आप देखें, इससे रिलेटेड कोई भी अगर आपको डाउट है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करेंगे, इसका भी डाउट का सोल्यूशन आपको प्रोवाइड किया जाएगा। अब चलिए हम लोग अंतिम नोटिफिकेशन की ओर बढ़ते हैं। आज का अंतिम है कि जो STENOGRAPHER का एग्जाम हुआ था, सेक्रेटरी झारखंड सचिवालय आशुलिपिक प्रतियोगिता परीक्षा, जो एग्जामिनेशन फॉर्म आप एप्लीकेशन फॉर्म जो आप अप्लाई किए थे, कब तक अप्लाई हुआ था आपका? 11 अगस्त 2022 तक इसका फॉर्म को अप्लाई करने का डेट था, ठीक है। बट अप्लाई करने के बाद भी बहुत सारे जो कैंडिडेट है वो फोटो और हस्ताक्षर अपलोड किए बिना ही जो है अपलोड अपलोड नहीं किया गया। तो जब तक आप फोटो और सिग्नेचर अपलोड नहीं करेंगे तब तक जो है एप्लीकेशन प्रोसेस झारखंड जेएसएससी में कंप्लीट नहीं होता। तो जिसके कारण, इसके अभाव के कारण जो है संबंधित आवेदक की जो कैंडिडेचर है वो क्या रद्द कर दी जाएगी, उसका रद्द किया कर दिया जाएगा। तो उक्त सूचना एवं सुविधा के बावजूद भी, इस सूचना के बावजूद भी क्या 5416 आवेदकों द्वारा आवेदन के प्रारंभिक चरण को पूरा नहीं किया गया और परीक्षा शुल्क का भी भुगतान नहीं किया गया, जिसके कारण जो है फिर लिखा है कि 723 आवेदकों द्वारा परीक्षा शुल्क भुगतान करने के बाद फोटो और सिग्नेचर अपलोड नहीं किया गया, यानी 5416 आवेदक प्रारंभिक चरण को कंप्लीट नहीं किया, यानी कि परीक्षा शुल्क नहीं दिया। उसके बाद 723 विद्यार्थी ऐसे भी है जो परीक्षा शुल्क देने के बाद फोटो और सिग्नेचर अपलोड नहीं किया। तो यहाँ लिखा है कि उक्त सभी आवेदकों का आवेदन रद्द किया जाता है जिनकी सूची निम्नवत है, यानी जो फोटो एंड सिग्नेचर अपलोड नहीं किया, पेमेंट नहीं किया, उन लोगों का जितना सारे का है लगभग 5416 आवेदन जो है वो रद्द किया जाता। आप यहाँ देख पा रहे होंगे इतना सारा आवेदन के क्या क्या कर दिया गया, झारखंड जेएसएससी की ओर से रद्द किया गया due to not not uploading of photo signature and not making payment of जो एग्जामिनेशन फ़ी है उसे पेमेंट ना करने के कारण इतने सारे को क्या कर दिया, रद्द, लगभग 723। तो टोटल 723 आवेदन को इसमें रद्द किया, रद्द कर दिया गया। तो इस पूरा सेशन में हम लोग ये चार मोस्ट इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन था जो जेएसएससी की तरफ से आया था, जिसे हम लोग डिटेल में देखें। इसी टाइप का नोटिफिकेशन के लिए और झारखंड एग्जाम्स की तैयारी के लिए आप झारखंड नोटबुक चैनल से जुड़े, जो आगे आने वाले दिनों में और ज़्यादा मॉडिफाइड फॉर्म में आप लोगों के सामने प्रेजेंट होगा। तो that's all for today. Thank you, thank you for attending the session.